हेलो बुल्स, स्वागत आपका Future Bulls में। इस वीडियो में हम बात करेंगे उन कंपनी के बारे में जो कि इस हफ्ते में 50% गिरती हुई देखने को मिली। हो सकता है इन कंपनियों में से कुछ कंपनी आपके Portfolio में भी हो, तो उसके लिए आपको पूरी वीडियो ज़रूर देखनी होगी। पर उससे पहले हम बता दें कि अगर आप चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक भी कर दे। ऐसी ही डेली स्टॉक मार्केट से रिलेटेड वीडियो आपको हमारे चैनल पे अपलोड होती हुई देखने को मिलेगी। तो चलते हैं अपनी पहली कंपनी की तरफ। इस कंपनी की बात करें तो कंपनी का नाम है EKI Energy Services। इसके अगर एक हफ्ते की बात करूँ तो मैं एक हफ्ते के अंदर इक्यावन परसेंट से भी ज़्यादा कंपनी टूटती हुई दिखाई दी है। स्मॉल कैप कंपनी है, वन थाउजेंड करोड़ का इसका मार्केट कैप है। अगर मैं बताऊं कि ये ऐसा क्यों इतना ज़्यादा प्रेशर दिखाई दिया, तो जब इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अभी रिलीज़ हुए थे कुछ टाइम पहले ही, तो इसके ऑडिटर्स ने इस पर ऐसा सवाल उठाया है कि ये अपने रिजल्ट में मैनिपुलेशन कर रही है, प्रॉफिट और सेल्स को कुछ ज़्यादा ही दिखा रही है, तो जिसकी वजह से कंपनी के शेयर प्राइस पे बहुत ज़्यादा प्रेशर दिखाई दिया है। तो इस वजह से कंपनी का बहुत पिटाई की गई है। पर मैं यही कहूँगा कि स्मॉल कैप कंपनी है तो बहुत ज़्यादा रिस्की भी कंपनी है। वैसे ये एनर्जी सेक्टर में इसका बिजनेस है, बिजनेस तो अच्छा है पर थोड़ी रिस्की है, तो इस स्टॉक में आप संभल कर रहे। अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो थोड़ा अलर्ट हो जाए। कंपनी है TV Today Network. कंपनी का शेयर प्राइस अभी चल रहा है दो सौ अठारह रुपये। एक हफ्ते की परफॉर्मेंस की बात करें तो कंपनी अट्ठाईस परसेंट से भी ज़्यादा पिटती हुई दिखाई दी है। हो सकता है कंपनी को क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अभी अच्छे नहीं आए हो। एक हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैप है। कंपनी मीडिया सेक्टर से आती है तो बहुत ज़्यादा रिस्की है। अगर इसके हम मैक्सिमम परफॉर्मेंस की भी बात करें तो इतना कुछ खास नहीं रहा है। बीस सालों में कंपनी ने सिर्फ उन्नीस परसेंट की पॉजिटिव दिखाई दी है, तो कंपनी बहुत ज़्यादा मतलब पुअर रही है अपने परफॉर्मेंस के चलते हुए, तो इस इसमें इन्वेस्टमेंट से आप दूर रहे। कंपनी की बात करें तो वो है BF Investment। कंपनी का शेयर प्राइस अभी थ्री नाइन्टी एट का चल रहा है। एक हफ्ते में कंपनी ने जो डाउन दिखाया वो अट्ठाईस परसेंट का कुछ दिखाया है, तो इस कंपनी में भी बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है कुछ पाँच दिनों के अंदर। और ये कंपनी जो है वो एक हज़ार पाँच सौ करोड़ की है, स्मॉल कैप कंपनी है, रिस्की कंपनी है। इसके बिजनेस की बात करें तो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू ये कल्याणी ग्रुप से जो इसका डिविडेंड आता है तो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू वहाँ से आता है। कल्याणी ग्रुप से बिलोंग करती है कंपनी, तो बिजनेस भी इसका देखा जाए तो थोड़ा बहुत ठीक ठाक है। बड़ा ग्रुप है कल्याणी ग्रुप भी, अगर आप उसमें भरोसा करते हैं और इस कंपनी के बिजनेस पे अगर आपको विश्वास है तो जब भी इस पे इन्वेस्ट कीजिए। बहुत रिस्की कंपनी है तो इसमें मेरा तो इन्वेस्टमेंट करना नहीं। कंपनी है वो बहुत ही फेमस कंपनी है जिसका नाम है Pc Jewellers. पर इसके शेयर प्राइस की बात करें तो पैनी शेयर बन चुका है। अब ये छब्बीस रुपये का शेयर प्राइस है। इसमें भी अगर हम देखा जाए तो पूरे पाँच दिन के अंदर अठारह परसेंट से भी ज़्यादा इसमें गिरावट देखने को मिली है। मैक्सिमम भी अगर आप इसका शेयर चार्ट देखोगे तो बहुत ही बुरा दिखाई देखने को मिल रहा है। पर इसमें इन्वेस्टर जो रिटेल इन्वेस्टर है खासकर वो इसमें बुरी तरीके से फंसे हुए हैं और आज भी इसमें बहुत ज़्यादा बाइंग चलती है जो कि रिटेल इन्वेस्टर ही खरीदते हैं।
पर मेरी सलाह यही है कि ऐसी कंपनियों से बहुत ज़्यादा दूर रहें जो कि पहले से ही नब्बे से पचानवे परसेंट तक टूट चुकी है। स्मॉल कैप कंपनी है, वन थाउजेंड टू हंड्रेड करोड़ का इसका मार्केट कैप है। तो इसमें भी अगर ये परफॉर्मेंस की बात करें तो बहुत ज़्यादा पुअर परफॉर्मेंस रहा है, इस कंपनी से बहुत ज़्यादा दूर रहे। चलते हैं अगली कंपनी की तरफ। कंपनी का नाम है Ester Industries. नाइन्टी एट रुपीज़ का इसका शेयर प्राइस है। अगर इसके पाँच दिन की गिरावट की बात करें तो उन्नीस से बीस परसेंट की इसमें गिरावट दिखाई दे रही है। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट भी इसके कुछ खास देखने को नहीं मिले। इसकी कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो आठ सौ चौबीस करोड़ की स्मॉल कैप रिस्की कंपनी है जो कि पैकेजिंग का बिजनेस करती है। मैक्सिमम अगर हम इसके चार्ट की बात करें तो उसमें थोड़ी बहुत ग्रोथ दिखाई दे रही है, कुछ कुछ टाइम से इसमें थोड़ा बहुत प्रेशर दिखाई दिया है। तो हो सकता है कि ये रिस्की इन्वेस्टमेंट हो अगर आपने इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखी है, पर आप अगर आप बिजनेस को पूरी तरीके से जानते हो कंपनी की तो आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर बने रहे। कंपनी की बात करें तो कंपनी का नाम है Emami Paper Mills. एक सौ बीस रुपये का इसका शेयर प्राइस है। पाँच दिन की जो इसकी गिरावट हुई है वो बीस परसेंट तक गिरती हुई देखने को मिली है कंपनी। इसके मार्केट कैप की बात करें तो सात सौ पैंतीस करोड़ की माइक्रो कैप कह सकते हैं आप इसको, माइक्रो कैप कंपनी है। वहीं अगर हम इसके मैक्सिमम चार्ट देखें तो चार्ट भी इसका कुछ खास नहीं रहा है, अभी तक इसकी परफॉर्मेंस इतनी कुछ निकल के नहीं आई है। पर इसमें थोड़ा बहुत ज़्यादा रिस्की इन्वेस्टमेंट हो सकती है अगर आपने इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो। इमामी कंपनी का ग्रुप है जो कि बहुत अच्छा ग्रुप है, पर एक माइक्रो कैप कंपनी होने के कारण मैं इसमें इन्वेस्टमेंट के लिए आपको कहना चाहूँगा कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट ना करें तो ही अच्छा है। कंपनी का नाम है Allcargo Logistics. लॉजिस्टिक सेक्टर से आती है। कंपनी का बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है, पर इसके पाँच दिन की अगर हम गिरावट देखें तो सत्रह परसेंट की कुछ गिरावट दिखाई दी है। कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट थोड़े बहुत प्रेशर में आए तो उस वजह से थोड़ी बहुत गिरावट कंपनी में देखने को मिली। इसके मार्केट कैप की भी बात करें तो मार्केट कैप अब इसका मिड कैप में आ चुका है, एट थाउजेंड फोर हंड्रेड करोड़ का मार्केट कैप है। कंपनी का बिजनेस भी बहुत अच्छा है, तो अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखे हो तो आप लॉन्ग टर्म के लिए इसमें बने रहे। वहीं अगर हम इसके मैक्सिमम रिजल्ट इसमें परफॉर्मेंस की बात करें तो परफॉर्मेंस भी इसका अच्छा दिखाई देखने को मिल रहा है। कंपनी का नाम है Indiabull Real Estate. पचपन रुपये का इसका शेयर प्राइस है। एक ही हफ्ते में कंपनी ने कुछ चौदह परसेंट की गिरावट दिखाई है। वहीं अगर हम इसके मैक्सिमम परफॉर्मेंस की बात करें तो कंपनी पूरी डिस्ट्रॉय हो चुकी है, अपने शेयर होल्डर को ये बर्बाद करके रख चुकी है। इंडिया बुल्स जैसे एक बड़े ग्रुप से आती है, पर इंडिया बुल्स का पूरा ग्रुप अभी अच्छा नहीं चल रहा है। वहीं अगर हम देखें इसके मार्केट कैप की तो तीन हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैप है। तो इन्वेस्टमेंट के लिए तो मैंने आपको पहले ही कहा है कि जिसका ग्राफ डाउन में जा रहा हो वो भी बहुत ज़्यादा डिजास्टर बन चुका हो उसका ग्राफ भी, तो उसमें इन्वेस्टमेंट करना ना ही अच्छा रहेगा। उसमें जो हम सोचते हैं कि ये वापस बाउंस बैक करेगी, दोबारा रिकवर होगी, तो वो कह पाना बहुत ज़्यादा रिस्की होगा। अपने कंपनी का नाम है RHI Mangnesita. ये कंपनी का बिजनेस भी बहुत अच्छा है। वहीं अगर हम इसके परफॉर्मेंस की बात करें तो पाँच दिन में इसने भी बहुत ज़्यादा प्रेशर दिखाया है। चौदह परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। छः सौ साठ रुपये का इसका शेयर प्राइस है। मार्केट कैप की देखोगे तो मार्केट कैप इसका मिड कैप है जो कि बारह हज़ार करोड़ का है। कंपनी बहुत अच्छी है। वहीं अगर हम इसके परफॉर्मेंस की बात करें तो मैक्सिमम टाइम कंपनी ने अच्छा रिटर्न ही दिया है। तो इसमें भी अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो आप इसमें ज़रूर बने रहें। इस कंपनी का नाम है बजाज हेल्थ केयर। फार्मास्यूटिकल का बिजनेस करती है, बिजनेस भी इसका बहुत अच्छा है। तीन सौ अड़तीस रुपये का इसका शेयर प्राइस चल रहा है, पर एक हफ्ते में जो इसने गिरावट दिखाई है वो है तेरह परसेंट के कुछ। वहीं अगर हम इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट की बात करें तो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट भी इसका थोड़ा बहुत डी ग्रोथ में आया है, ईयरली और क्वार्टरली भी इसके प्रॉफिट गिरते हुए दिखाई देखने को मिले। कंपनी अभी स्मॉल कैप है, बहुत छोटी कंपनी है, नौ सौ बत्तीस करोड़ का इसका मार्केट कैप है। वहीं अगर हम इसके मैक्सिमम परफॉर्मेंस की बात करें तो अभी तक कंपनी ने कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया है, पर कंपनी में अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर रखे हो तो ये कंपनी एक अच्छी मल्टीबैगर कंपनी बन सकती है। प्रोडक्ट जिसका बिजनेस लैबवेयर प्रोडक्ट बनाना है, इसके शेयर प्राइस की बात करें तो छः सौ बीस रुपये का शेयर प्राइस है। वहीं अगर हम बात करें तो कंपनी ने जो सात दिन के अंदर गिरावट दिखाई है वो तेरह परसेंट के अराउंड कुछ दिखाई है। इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में भी ईयर ऑन ईयर अच्छा खासा ड्रॉप दिखने को मिला, यानी गिरावट देखने को मिली। वहीं अगर हम इसके मार्केट कैप की बात करें तो तीन हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैप है। बिजनेस जैसे कि मैंने बताया, बिजनेस कंपनी का अच्छा खासा बिजनेस है। फ्यूचर में भी देखा जाए तो इसके ग्रोथ दिखाई दे रही है, पर जो कंपनी में अभी गिरावट दिख दिख रही है, वहीं अगर मैक्सिमम भी देखें तो कंपनी का शेयर चार्ट भी गिरावट में दिखाई दिख रहा है। पर लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखे हो तो अच्छा है, तो मिल सकता है आपको अच्छा खासा रिटर्न, बने रह सकते हैं आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए। पर शॉर्ट टर्म के लिए मैं कहूँ तो कंपनी में अभी आप इन्वेस्ट ना करें, इसके आने वाले क्वार्टर के रिजल्ट का वेट करें और देखें कंपनी की परफॉर्मेंस सुधर रही है या नहीं। कंपनी का नाम है Krisnaa Diagonistic. इसका बिजनेस के बारे में बता दें तो लैब जो टेस्ट होते हैं उसमें ये अच्छा खासा काम कर रही है। पर इसके शेयर प्राइस की बात करें तो तीन सौ छत्तीस रुपये का शेयर प्राइस है। इसमें पाँच दिन के अंदर जो गिरावट देखने को मिली वो बारह परसेंट के अराउंड कुछ देखने को मिली। क्वार्टर थ्री का रिजल्ट भी इसका अच्छा खासा नहीं आया था। कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो एक हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। कंपनी अभी स्मॉल कैप है, बहुत ज़्यादा रिस्की कंपनी है, इसकी वजह से कंपनी में इतने ज़्यादा प्रेशर देखने को मिली है। वहीं अगर हम इसके मैक्सिमम परफॉर्मेंस की बात करें तो उसमें भी साठ परसेंट की गिरावट दिखने को मिली है। कंपनी से आप इन्वेस्टमेंट ना करें तो ही अच्छा रहेगा। इसके अलावा आप और भी अच्छी कंपनी है जैसे डॉक्टर लाल पैथ हो गई, और भी बहुत अच्छी कंपनी है जिसमें आप इन्वेस्टमेंट करने की सोच सकते हो। तो इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट के लिए ना करें तो ही। कंपनी की बात करें तो कंपनी का नाम है Campus Activewear. इसके बिजनेस जो है वो बहुत ज़्यादा ग्रोथ में चल रहा है। फुटवेयर का ये बिजनेस करती है जो कि बहुत अच्छे डिज़ाइन के फुटवेयर्स है। वहीं अगर हम इसके शेयर प्राइस की बात करें तो तीन सौ तिहत्तर रुपये का शेयर प्राइस है। पाँच दिन के अंदर इसके शेयर प्राइस पे बहुत ज़्यादा प्रेशर दिखाई देखने को मिला, दस से ग्यारह परसेंट की इसमें गिरावट देखने को मिली। कंपनी अभी मिड कैप है, ग्यारह हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैप है। कंपनी बहुत ज़्यादा ग्रोथ के लायक है, आगे जाने आगे आने वाले टाइम में कंपनी बहुत ज़्यादा रिटर्न ज़रूर दे सकती है। बस आपको इसमें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करनी होगी। थोड़ा बहुत प्रेशर हर कंपनी में चलता रहता है। पर ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर आपको पूरी वीडियो अगर आपने देखी है तो प्लीज़ उसको लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि हो सकता है इस कंपनियों में से कुछ कंपनी ऐसी थी जो आपने इन्वेस्टमेंट कर रखी होगी, तो उसके लिए आपको पता लग चुका है कि उसमें इन्वेस्टमेंट आप करनी चाहिए या नहीं। तो मिलेंगे अब अगली वीडियो में, तो बाय बाय।